उत्तर प्रदेश की योगी सरकार प्रदेश में बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं देने के लाख दावे करती हो, लेकिन जमीनी हकीकत इसके एकदम उलट दिखाई देती है। आज भी कई ऐसे स्वास्थ्य केंद्र हैं जहां समय पर डॉक्टर नहीं मिलते, तो कई स्वास्थ्य केंद्रों पर ताला लटका मिलता है, जिसका खामियाजा मरीजों को भुगतना पड़ता है। ताज़ा मामला लखीमपुर खीरी के पतरासी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से सामने आया है, जहां परिजन जब गर्भवती को लेकर पहुंचे तो स्वास्थ्य केंद्र में ताला लटका मिला। इस दौरान गर्भवती फर्श पर ही दर्द से तड़पती रही, लेकिन उसकी मदद करने वाला मौके पर कोई मौजूद नहीं था। ऐसे में परिजनों ने आनन फानन में एम्बुलेंस बुलाई और गर्भवती को जिला अस्पताल लेकर गए। ऐसे में सवाल यही कि आखिर प्रदेश की स्वास्थ्य सेवाएं कब पटरी पर आएंगी।
जो पेशेंट हमारा बहुत ज़्यादा परेशान है फिर हम लखीमपुर से लेकर जा रहे हैं।
हम्म। यहाँ ताला पड़ा है कोई नहीं है।
हाँ जो दाई आई हैं यहाँ की हैं वो उनका नाम तो हम जैसे जानते नहीं है ठीक है।
कौन दाई? क्या बताया दाई ने?
दाई ने बताया कि इसे ऑपरेशन वाला मामला है तो आप लखीमपुर से लेकर जाओ।
तो अब लखीमपुर जा रहे हो लेके।
भाई अब क्या कर सकते हैं हमारा पेशेंट ज़्यादा परेशान है तो जाना तुम्हें पड़ेगा ही कहीं ना कहीं।
हम्म।